क्या आप तैयार हैं रेशमी कबाब का अनोखा स्वाद चखने के लिए? आज हम इस क्लासिक रेसिपी को पनीर और हंग कर्ड से एक नया मोड़ दे रहे हैं, जिससे ये एक वेजिटेरियन मास्टरपीस बन जाएगा, जिसे खाने के बाद आप और भी चाहेंगे। फिर से Sonia's Cooking में आपका स्वागत है। रेशमी कबाब अपने मलाईदार टेक्सचर और स्वादिष्ट स्वाद के लिए जाना जाता है। ट्रेडिशनली मीट से बनाए जाने वाले इस डिलीशियस रेसिपी को हम पनीर और हंग कर्ड से बना रहे हैं। बाइंडिंग के लिए सबसे पहले मैंने लिया है थ्री टेबलस्पून बेसन। इसको हम खुशबू आने तक अच्छे से भूनेंगे। इसका ज़्यादा कलर चेंज नहीं होना चाहिए। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर को क्रश कर लिया है, तो ये लगभग एक बाउल पनीर है। इसके अलावा मैं ले रही हूँ हंग कर्ड लगभग एक बाउल, मतलब मैंने दो बाउल दही का लिया था, जिसमें से मैंने पानी निकाल लिया है कपड़े में टांग कर, तो बाकी एक बाउल दही बचा है। एक शिमला मिर्च को बारीक कट किया है, एक गाजर को मैंने कद्दूकस किया है, एक हरी मिर्ची डाली है मैंने चॉप करके, थोड़ा सा हरा धनिया, एक चम्मच काली मिर्ची, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, नमक स्वाद के अनुसार, एक चम्मच भुने जीरे का पाउडर, एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करी है और जो बेसन हमने भुना था वो ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जल्दी से हम इनके कबाब बना लेंगे, क्योंकि वेजिटेबल्स ऐड करी हैं तो उनमें से पानी छूट जाएगा। हाथों पर हल्का सा तेल लगाकर थोड़ा सा बैटर लेकर हम इसको गोल गोल करके कबाब का शेप दे देंगे। ये देखिए, मैंने पैन को गरम किया है, थोड़ा सा घी या तेल जो आपको पसंद हो, क्योंकि मैं हेल्दी बना रही हूँ तो बिल्कुल कम तेल में मैं फ्राई करूँगी इनको। एक एक करके मैंने सारे कबाब पैन में डाल दिए हैं। इनको दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें अच्छे से सेकना है ताकि अंदर तक सिक जाए। रेशमी कबाब बनकर तैयार है। अपनी पसंद की चटनी या सॉस के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगले वीडियो के लिए जुड़े रहें। अरे वाह, यम्मी! क्या आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आप मेरी वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you कर सकूं। कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Happy cooking.